नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Top Gk MCQ सीरीज, जिसमें हम आपके जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहां पर कवर करते हैं। ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, विभिन्न राज्यों के एग्जाम हैं, केंद्र के अलग-अलग एग्जाम हैं, उन्हीं क्वेश्चंस को हम यहां पर पूरी डिटेल के साथ कवर करते हैं। सिर्फ क्वेश्चन आंसर को नहीं देखते बल्कि पूरे फैक्ट्स को कवर कर जाते हैं। इन प्रश्नों से जुड़े हुए जो जो एक्स्ट्रा बातें होती हैं, जो जो आपके कॉन्सेप्ट होते हैं, उनको क्लियर यहां पर कर जाते हैं। ये हमारी इस सीरीज की 102वीं क्लास है। अगर आपने इससे पहले की हमारी क्लासेस को नहीं देखा है, आप उन सभी क्लासेस को प्लेलिस्ट के माध्यम से देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और नीचे कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राज्यपाल द्वारा पदच्युत नहीं किया जा सकता? यानी इनमें से ऐसा कौन है जिसे राज्यपाल पद से नहीं हटा सकता? सही आंसर है राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य। देखिए, राज्य लोक सेवा आयोग जो होता है, इसमें सदस्यों की नियुक्ति, अध्यक्ष की नियुक्ति, नियुक्तियां कौन करता है? नियुक्तियां राज्यपाल करता है, लेकिन इनको हटाने का अधिकार राज्यपाल को नहीं है। इनको हटाता कौन है? राष्ट्रपति इनको हटाता है। ठीक है, वो भी जब सर्वोच्च न्यायालय की जांच होती है, जो भी इनके ऊपर आरोप लगते हैं, जांच होने के बाद जो अंतिम तौर पर इनको हटाएगा वो कौन हटाएगा? राष्ट्रपति हटाएगा। तो इस कॉन्सेप्ट को याद करना, जो राज्य लोक सेवा आयोग होता है उसमें सदस्य अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल करेगा, हटाने का अधिकार राष्ट्रपति को है। ठीक है, कई बार इन सदस्यों के जो लोक सेवा आयोग होता है राज्यों का, इनके सदस्यों का कार्यकाल पूछ लेता है। तो इनके अध्यक्ष का और इनके सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष या 62 वर्ष की एज तक चलता है, इसको आपने ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है, 1857 की क्रांति के ठीक बाद कौन सा विद्रोह हुआ था? 1857 की क्रांति से ठीक पहले और ठीक बाद दो महत्वपूर्ण विद्रोह यहां पर होते हैं, दोनों को लेकर आपसे क्वेश्चन आता है। 1857 की क्रांति से ठीक पहले संथाल विद्रोह हुआ था और क्रांति के ठीक बाद नील विद्रोह हुआ था। आपसे बाद वाला पूछा है, ऑप्शन बी सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। अगर हम संथाल विद्रोह की बात करते हैं, संथाल विद्रोह आपके 1855-56 में हुआ था। नील विद्रोह की बात करें 1859-60 में ये हुआ था। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि 1857 के आसपास ये आपके हो रहे हैं। किसी एग्जाम में पहले वाला पूछा था, किसी में बाद वाला पूछा है। नील विद्रोह की बात करें, नील विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो नील विद्रोह का नेतृत्व दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास ने किया था। इन दोनों के नाम आप ध्यान रखेंगे।
जो नील किसान होते थे, नीलों नील की खेती करने वाले किसान होते थे, उनकी दुर्दशा के ऊपर एक रचना रची गई जिसे बोला जाता है नील दर्पण। नील दर्पण के रचयिता कौन है? आंदोलन का नेतृत्व तो इन दोनों ने किया, लेकिन जो ये रचना है नील दर्पण, इसको लिखा है दीनबंधु मित्र ने। बहुत बार ये पेपर में पूछा गया है, ठीक है। दूसरा जो विद्रोह इंपॉर्टेंट है अठारह सौ सत्तावन से ठीक पहले जो हुआ था वो था आपका संथाल विद्रोह। संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? संथाल विद्रोह का नेतृत्व सिद्धू व कान्हू के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो दो इंपॉर्टेंट विद्रोह जो आप ध्यान रखेंगे। एक और चीज यहीं पर नोट कर लेना, हो सकता है पूछ ले, ये जो संथाल विद्रोह है इस क्रांति से ठीक पहले जो हुआ था, इस विद्रोह को हूल विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन में विवाद को सुलझाने के लिए गांधी जी ने सत्याग्रह किया था। यह विवाद किस कारण हुआ था? देखिए, महात्मा गांधी ने भारत में सत्याग्रह का जो पहला प्रयोग किया था वो चंपारण में किया था, तीन कटिया प्रथा के विरुद्ध। जो महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल करी थी वो अहमदाबाद में करी थी, मिल मजदूरों के समर्थन में। क्वेश्चन ये पूछा गया है कि यहां पर जो उन्होंने भूख हड़ताल करी, सत्याग्रह करी, जिस विवाद को सुलझाने के लिए करी, वो विवाद किस वजह से हुआ था? तो हमने इसको डिटेल में पढ़ा है राष्ट्रीय आंदोलन वाली सीरीज में कि जो अहमदाबाद मिल मजदूर थे वो प्लेग बोनस विवाद को लेकर यहां पर आंदोलन कर रहे थे। जो मजदूर थे वो 50% यहां पर बोनस की मांग कर रहे थे। जो फैक्ट्री वाले थे वो 20% यहां पर बोनस देने को तैयार थे। महात्मा गांधी आते हैं, भूख हड़ताल करते हैं, सत्याग्रह करते हैं और अंततः 35% पर यहां पर बात दोनों मान लेते हैं। तो प्लेग बोनस को लेकर यहां पर विवाद था। ऑप्शन सी सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। इसको लेकर सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट, ये विवाद वाला तो आप पूछना शुरू किया है आयोग ने, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल किस आंदोलन के दौरान करी? अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन के दौरान, ठीक है। और इसी आंदोलन के बाद महात्मा गांधी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत भी दिया था, इसको भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, किस पंचवर्षीय योजना में मानव संसाधन के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी? तो कौन सी पंचवर्षीय योजना थी जिसमें मानव संसाधन के विकास को सबसे प्रमुख माना गया? ये थी आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें, इसका जो टाइम पीरियड था वो उन्नीस सौ बयानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्तानवे के बीच में था। जो आठवीं पंचवर्षीय योजना है यह आपके जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी, इसको भी ध्यान रखेंगे। और इसी योजना के तहत मानव संसाधन के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई, ठीक है। एक काफी फेमस योजना है प्रधानमंत्री रोजगार योजना, इसको भी इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था, इसको भी ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने उप प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य किया है? तो इनमें से कौन प्रधानमंत्री थे जो भारत के उप प्रधानमंत्री भी रहे? सही आंसर हो जाएगा मोरारजी देसाई। ऑप्शन सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। देखिए, प्रधानमंत्रियों को लेकर ये सवाल आते रहते हैं। हाल ही में उत्तराखंड में भी पूछा गया कि इनमें से कौन से पीएम पहले सीएम थे। अब एक पेपर में पूछा गया इनमें से कौन से पीएम पहले वाइस पीएम थे। तो इस प्रकार आपको पता होना चाहिए। हम यहां पर दोनों को देखेंगे, सीएम से पीएम बनने वाले और वाइस पीएम से पीएम बनने वाले। सबसे पहले उप प्रधानमंत्रियों की बात करते हैं। भारत में अभी तक केवल सात व्यक्ति उप प्रधानमंत्री बने हैं। पहले व्यक्ति जो उप प्रधानमंत्री बने वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री। हालांकि ये प्रधानमंत्री नहीं बने तो ये आपके एलिमिनेट हो जाएंगे। दूसरे उप प्रधानमंत्री जो थे भारत के, उनका नाम था मोरारजी देसाई और ये आगे जाकर प्रधानमंत्री भी बने, तो यही हमारा सही आंसर है। तीसरे उप प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह, ये भी आगे जाकर भारत के प्रधानमंत्री बने, लेकिन ये विकल्पों में नहीं है। तो चौधरी चरण सिंह और मोरारजी देसाई दोनों को याद करेंगे। चौथे उप प्रधानमंत्री जो भारत के बने वो बने जगजीवन राम, ये भी कभी प्रधानमंत्री नहीं बने। इसके बाद why we Chauhan Bharat के उप प्रधानमंत्री बने। फिर बने चौधरी देवीलाल, ये दो बार भारत के उप प्रधानमंत्री बने और लास्ट में उप प्रधानमंत्री बने लालकृष्ण आडवाणी, ये भी कभी प्रधानमंत्री नहीं बने। तो केवल दो व्यक्ति हैं उप प्रधानमंत्री ऐसे जो पीएम बने, मोरारजी देसाई और चौधरी चरण सिंह। ठीक है, यहां पर विकल्पों के आधार पर आपका मोरारजी देसाई सही आंसर हो जाएगा। अब कितने प्रधानमंत्री ऐसे हैं जो पहले सीएम रह चुके थे, अब उनकी सूची भी यहीं पर देख लेते हैं। संविधान वाली सीरीज में तो हमने डिटेल में इसको कवर किया ही है। बात करेंगे मोरारजी देसाई से ही यहां पर शुरुआत करेंगे। मोरारजी देसाई सीएम रहे थे बंबई के और ये प्रधानमंत्री बने, तो एक तो इनको याद करेंगे। दूसरे व्यक्ति हैं चौधरी चरण सिंह, यूपी के मुख्यमंत्री थे, बाद में पीएम भी बने। तीसरे व्यक्ति हैं पीवी नरसिम्हा राव, ये भी प्रधानमंत्री बने और ये आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। इनसे पहले वीपी सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने थे, वीपी सिंह भी यूपी के मुख्यमंत्री थे। इसके बाद आते हैं एच डी देवगौड़ा, ये कर्नाटक के सीएम थे और भारत के फिर पीएम बने। और फिर आते हैं वर्तमान में छठे व्यक्ति नरेंद्र मोदी, जो पहले गुजरात के सीएम थे और अब पीएम हैं। तो छह व्यक्ति हैं, कौन-कौन? Morarji Desai, Chaudhary Charan Singh, VP Singh, PV Narasimha Rao, HD Deve Gowda और नरेंद्र मोदी, जो सीएम रहे और फिर पीएम बने। ये दोनों सूचियां पूछी जाती हैं, इनको नोट करते हुए जरूर चलें। नेक्स्ट है, जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम इसे 1974 में पारित किया गया था। और वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम पूछेगा तो उसे 1981 में पारित किया गया।
इन मूल अधिकारों में से कौन सा है जो केवल भारतीय नागरिकों को तो उपलब्ध है पर भारत में रहने वाले विदेशियों को उपलब्ध नहीं है? तो कौन से ऐसे मौलिक अधिकार हैं जो इंडियन सिटीजन्स को तो प्राप्त हैं लेकिन जो विदेशी हैं उनको प्राप्त नहीं है? ये वाला भी आपसे बहुत बार आता है। कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं, मौलिक अधिकार हैं जो सिर्फ इंडियंस को प्राप्त हैं, भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। एक है उनमें आर्टिकल 15। आर्टिकल 15 धर्म, मूल, जाति, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव को निषेध करता है। ये सिर्फ इंडियंस को प्राप्त है। इसके अलावा दूसरा है आर्टिकल 16, लोक नियोजन के विषय में सबको अवसर की समानता, ये भी केवल भारतीयों को प्राप्त है। इसके बाद है आर्टिकल 19, जिसमें आपकी विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, संगठन बनाने की स्वतंत्रता है, कहीं भी घूमने की स्वतंत्रता है, यानी वो जो छह प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं वो 19 में है, ये भी केवल भारतीयों को प्राप्त है। इसके बाद आता है आर्टिकल 29, अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि, संस्कृति का विकास, ये भी केवल भारतीयों को है। और फिर आर्टिकल आपका 30, जिसमें अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थानों को स्थापना और उनके संचालन का मौलिक अधिकार है। तो ये पांच आर्टिकल्स केवल भारतीयों को प्राप्त हैं। अब इनमें से देखिए, इनको एलिमिनेट करते हैं। विधि के समझ समानता, यानी विधि के समक्ष समानता आर्टिकल 14 में है, तो ये दोनों को प्राप्त है। वाक स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये आर्टिकल 19 में आता है और आर्टिकल 19 हमने देखा केवल भारतीयों को प्राप्त है। ऑप्शन बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, आगे आपको देखने की भी आवश्यकता नहीं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्राकृतिक प्रदेशों में से किसे बड़े शिकारों की भूमि के नाम से जाना जाता है? यह क्वेश्चन Uksssc के द्वारा पूछा जा चुका है। बड़े शिकारों की भूमि उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश को बोला जाता है। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में किया गया है? तो देखिए, जैन साहित्यों को एक पेपर में क्वेश्चन आया था, जैन साहित्यों को क्या कहा जाता है? जैन साहित्यों को आगम कहा जाता है, ठीक है। और इनका संकलन प्राकृत भाषा में और अर्धमागधी लिपि में किया गया है। तो ऑप्शन बी सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। प्रसिद्ध दार्शनिक नागार्जुन किसके दरबारी थे? नागार्जुन की बात करें, इनको भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है। इन्होंने माध्यमिक सूत्र जो किताब है उसकी रचना करी है, काफी प्रसिद्ध ये पुस्तक है माध्यमिक सूत्र। इसके रचयिता कौन है? नागार्जुन है। इसी पुस्तक में इन्होंने सापेक्षता का जो सिद्धांत है, थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है, उससे संबंधित यहां पर कुछ बातें कही हैं। इसीलिए इनको भारत का आइंस्टाइन कहा जाता है, क्योंकि हम जानते हैं थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी किसने दी थी? आइंस्टाइन ने दी थी। उनसे पहले नागार्जुन इसके बारे में बता चुके थे अपनी पुस्तक माध्यमिक सूत्र में।
नागार्जुन की बात करें तो ये आपके कनिष्क के दरबारी थे। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। कनिष्क के चार प्रमुख दरबारी थे जिनके नाम आपसे बहुत बार पेपर में आते हैं। एक आता है चरक, किसके दरबारी थे? कनिष्क के दरबारी थे। एक आते हैं अश्वघोष, ये भी कनिष्क के दरबारी थे। एक आते हैं वसुमित्र और एक आते हैं नागार्जुन। चरक की बात करें, इन्होंने चरक संहिता की रचना करी है। अश्वघोष की बात करें, इन्होंने बुद्ध चरित की रचना करी है और बुद्ध चरित को बौद्धों का रामायण कहा जाता है। वसुमित्र की बात करें, इन्होंने महाविभास की रचना करी है और इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। तो चारों महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, चारों की हमने रचनाएं देखी और चारों कनिष्क के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट है, जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कांग्रेस ने तहकीकात कमेटी का गठन किया। इस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? देखिए, जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को यह घटना आपकी होती है, ठीक है। इस घटना की जांच के लिए बाद में अंग्रेजों ने भी एक कमेटी बनाई, किसके नेतृत्व में? हंटर के नेतृत्व में, जिसको हंटर कमेटी कहा जाता है। कांग्रेस के द्वारा भी एक कमेटी बनाई गई थी इस घटना की जांच के लिए और उसमें जो अध्यक्षता कर रहे थे वो मदन मोहन मालवीय कर रहे थे। ऑप्शन सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। किसके नेतृत्व में कांग्रेस ने जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए कमेटी बनाई थी? मदन मोहन मालवीय, ठीक है। इसी कमेटी को तहकीकात कमेटी बोला गया था। इसमें टोटल 9 मेंबर्स थे, जिसमें आपके महात्मा गांधी, मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, बदरुद्दीन तैयब जी, ये सब शामिल थे। नौ के नौ के नाम नहीं आते हैं, केवल अध्यक्ष पूछे जाते हैं। मदन मोहन मालवीय के नेतृत्व में यह कमेटी बनी थी, ठीक है। इसने अपनी रिपोर्ट मार्च 1920 में दी और इस रिपोर्ट ने जो कांग्रेस की कमेटी थी जनरल डायर को जिम्मेदार यहां पर माना था, ठीक है। इस पूरी घटना को भी हमने डिटेल में देखा था कि क्यों जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, क्या-क्या हालात बने, किसने यहां पर अंग्रेजों को सूचना दी, कौन अंग्रेजों का यहां पर मददगार था, क्या इस घटना का प्रभाव पड़ा, किसने कौन सी उपाधि त्यागी, अंग्रेजों की जांच में क्या निकला, कमेटी की जांच में क्या निकला और अंततः आखिर हुआ क्या, पूरा डिटेल में राष्ट्रीय आंदोलन में हमने देखा था। नेक्स्ट है, भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर अवस्थित है? भारतीय भाषाओं का केंद्रीय संस्थान यानी केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहां स्थित है? सिंपल सा क्वेश्चन है, आपके मैसूर में स्थित है। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। इसकी स्थापना 1969 में करी गई थी। नेक्स्ट है, भारत का एकमात्र गवर्नर जनरल जिसका समाधि स्थल भारत में स्थित है। तो भारत का कौन सा गवर्नर जनरल है जिसकी समाधि भारत में ही स्थित है? इसका नाम है कॉर्नवालिस। ऑप्शन बी सही आंसर होगा।
कॉर्नवालिस को लेकर यही वाला क्वेश्चन, इसकी समाधि को लेकर कुछ एग्जाम में ऐसे पूछा गया है कि कॉर्नवालिस का समाधि कहां स्थित है, तो ध्यान रखेंगे यूपी के गाजीपुर में स्थित है इसकी समाधि। ठीक है, कॉर्नवालिस की बात करें 1786 से लेकर 1793 तक यह भारत का गवर्नर जनरल रहा। इसी दौरान इसने 1793 में स्थायी बंदोबस्त लागू किया, जिसे हम परमानेंट सेटलमेंट के नाम से जानते हैं। इसी दौरान 1793 में इसने अपना कॉर्नवालिस कोड लागू किया, जो शक्तियों के पृथकीकरण पर बेस था। क्वेश्चन आता है, ध्यान रखेंगे। इसे भारत में नागरिक सेवा का जनक माना जाता है। किसको? कॉर्नवालिस को। इसी के काल में तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध यहां पर लड़ा गया था, इसको भी ध्यान रखेंगे। 1793 में इसका कार्यकाल पूरा हुआ। इसके बाद वेलेजली यहां पर गवर्नर बना। 1805 में इसे वापस यहां पर गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया था। कॉर्नवालिस के बाद जॉन शोर बना, उसके बाद वेलेजली बना। वेलेजली के बाद 1805 में इसे दोबारा गवर्नर जनरल बनाकर भेजा गया, लेकिन जल्द ही 1805 में इसकी मृत्यु हो गई और गाजीपुर में इसकी समाधि स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, दिल्ली षड्यंत्र से संबंधित मामले में किसे फांसी नहीं मिली थी? देखिए, दिल्ली षड्यंत्र केस आखिर था क्या? हम जानते हैं तीसरा दिल्ली दरबार आयोजित होता है 1911 के अंदर। इसमें यह डिसीजन लिया जाता है कि दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया जाएगा। दिल्ली भारत की राजधानी बनती है 23 दिसंबर 1912 को बनती है। 1912 को इस तिथि को जब भारत का वाइसरॉय अपने पूरे काफिले के साथ दिल्ली में एंटर कर रहा था, उस समय वाइसरॉय कौन था? हार्डिंग उस समय वाइसरॉय था। हार्डिंग के ऊपर दिल्ली में प्रवेश करते समय बम फेंका गया था और इसी घटना को दिल्ली षड्यंत्र केस या हार्डिंग बम कांड बोला गया था। तो हार्डिंग बम कांड या दिल्ली षड्यंत्र आपके 1912 में हुआ था, जिसमें यह बम फेंका गया था। यह बम रास बिहारी बोस के द्वारा फेंका गया था और बाकी इनके साथी थे। हालांकि इनको फांसी यहां पर नहीं होती है, क्योंकि हम देखेंगे आगे जब हम पढ़ते हैं राष्ट्रीय आंदोलन में 1942-43 के दौरान आजाद हिंद फौज का नेतृत्व सुभाष चंद्र बोस को यही देते हैं। तो बाकी इनके साथियों को यहां पर फांसी की सजा हो जाती है, जिसमें मास्टर अमीर चंद, अवध बिहारी लाल और भाई बाल मुकुंद यहां पर शामिल हैं। तो किसने फेंका था, किन किन को फांसी मिली, क्या घटना है, कब घटी, सब पेपर में आता है, ध्यान रखेंगे। हमने पूरा स्टोरी वाइज देखा ताकि आपको चीजें लिंक करके पढ़ने में मदद मिल सके, आपको याद रहे। इसीलिए मैंने दिल्ली को भारत की राजधानी बनाने से यहां पर शुरू किया था कि दिल्ली 1911 में दिल्ली दरबार हुआ, राजधानी बनी, फिर जब वो प्रवेश कर रहा था हार्डिंग के ऊपर बम फेंका गया जो वॉइसरॉय था, और इसी को बोला गया हार्डिंग बम कांड या दिल्ली षड्यंत्र कांड। ठीक है, नेक्स्ट है, किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है? तो किस वाद में, किस केस में सुप्रीम कोर्ट ने प्रस्तावना को संविधान का भाग माना? ये माना था केशवानंद भारती केस में। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इससे पहले वेरुबाड़ी केस जो था इसमें 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने माना प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। तो कई बार पूछ लेता है किसमें नहीं माना और किसमें माना, तो इस केस में नहीं माना कि वो संविधान का भाग है, यहां पर मान लिया सुप्रीम कोर्ट ने। ठीक है, नेक्स्ट है, किस वर्ष में अकाउंटिंग को ऑडिटिंग से अलग किया गया और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्य केवल सरकारी लेखा तक सीमित रह गया? तो जो हमारे भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होते हैं ये पहले अकाउंटिंग और ऑडिटिंग दोनों करते थे, अब इनका काम केवल ऑडिट करना रह गया है, अकाउंटिंग ये नहीं करते हैं। कब अलग किया गया था इसको? इसको अलग किया गया था 1976 में। ये क्वेश्चन Uksssc के द्वारा पूछा जा चुका है, यानी उत्तराखंड में आ चुका है। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसरो का अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र यानी कि SAC स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहां स्थित है? तो इसरो का जो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर है यह आपके अहमदाबाद में स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। भारत की जलवायु कोपेन वर्गीकरण के अनुसार किस प्रकार के जलवायु का प्रतिनिधित्व करती है? तो भारत की जलवायु किस प्रकार की है? यह मानसूनी जलवायु है, गर्म ग्रीष्म के साथ। जलवायु वाले वीडियो में भूगोल की डिटेल क्लास में हमने कोपेन का वर्गीकरण डिटेल में देखा था, इसने कौन-कौन से सिंबल किस-किस प्रदेश के लिए दिए हैं उन सबको हमने वहां पर देखा था और मैप के माध्यम से उसको याद किया था, समझा था कि किस क्षेत्र में किस प्रकार की जलवायु है। नेक्स्ट है, मुगल सैन्य विभाग में अहदीस क्या होते थे? तो मुगल सैन्य काल में सैन्य विभाग में अहदीशों की बात करें, उच्च वर्गीय जो घुड़सवार होते थे उनको कहा जाता था अहदीश, इसको ध्यान रखेंगे। ठीक है, जो मुगल सेना होती थी वह चार श्रेणियों में बटी हुई होती थी, जिसमें एक सेना वो होती थी जो अधीनस्थ राजाओं की सेना होती थी, यानी जो राजा मुगलों के अधीन शासन करते थे उनकी अपनी सेना। एक सेना मनसबदारों की सेना होती थी और एक होती थी अहदी सेना, जिसको कहीं पर अहदी सेना कहा गया है, कहीं पर अहदीस कहा गया है। ये सीधा बादशाह के नियंत्रण में होती थी और इसमें केवल जो उच्च वर्ग के घुड़सवार होते थे उन्हीं को शामिल किया जाता था। तो जो हाई वर्ग के घुड़सवार हैं वो सब किसमें होते थे? अहदीस, इनको अहदीश कहा जाता था। ये डायरेक्ट राजा के नियंत्रण में होती थी। ठीक है, और जो चौथी सेना होती थी वो नॉर्मल सेना होती थी जिनको भर्ती किया जाता था टाइम टाइम पर, ठीक है। नेक्स्ट है, किस वायसराय ने भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर उपाधियां देना प्रारंभ किया था? ये क्वेश्चन भी, इसके ऊपर वाला क्वेश्चन भी Ukpsc आपसे पूछ चुका है। कौन सा वायसराय था जिसने इंडियंस को राय बहादुर, खान बहादुर की उपाधियां देना शुरू किया? ये अलग-अलग प्रकार की उपाधियां लिट्टन ने देना शुरू किया था, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसी ने ब्रिटेन की महारानी को केसर हिंद की उपाधि भी दी, भारतीयों को इसने राय बहादुर, खान बहादुर उनके पद के अनुसार उपाधियां देना शुरू किया। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। लिट्टन की अगर हम बात करते हैं, लिट्टन का जो कार्यकाल था वाइसरॉय के तौर पर 1876 से लेकर 1880 तक था। लिट्टन को लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यहां पर याद करना, यह एक प्रसिद्ध उपन्यासकार, निबंध लेखक और साहित्यकार भी था। किस नाम से ये कविताएं लिखता था? यह ओवन मेरेडिथ के नाम से कविताएं लिखता था। क्वेश्चन आता है कौन सा वाइसरॉय ओवन मेरेडिथ के नाम से कविताएं लिखता था? यही लिट्टन लिखता था। इसी लिट्टन के काल में 1877 में पहले दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, ठीक है। इसी के काल में भारतीय शस्त्र अधिनियम, बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, 1878 में आया था। इसी के काल में, इसी के काल में जो रिचर्ड स्ट्रेची है, जो आपसे पूछा गया था स्ट्रेची आयोग किससे संबंधित था, पूरा नाम था रिचर्ड स्ट्रेची, वो अकाल आयोग था 1878 में, इसी के काल में बना था। और इसी के काल में जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट था वो भी 1878 में आया था, इसी के टाइम पीरियड में आया था। तो काफी महत्वपूर्ण व्यक्ति है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहां पर कवर किया। ना सिर्फ इनको कवर किया बल्कि इनसे संबंधित जितने आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे उनको सीक्वेंस में लिंक करके आसान भाषा में समझने का भी प्रयास किया, ताकि आपको चीजें लंबे समय तक याद रहें और आप एक कहानी के तौर पर जीएस को पढ़ें, ताकि आपके एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चन कवर हो सके। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.